हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, जो क्वेश्चन देखें प्लीज़। सो इसमें ये दो ग्रुप दिख रहे हैं आपके, कार्बोनिल ग्रुप जो आपको कंपाउंड है, इसकी रिएक्शन हो रही है aqueous K2CO3 के साथ, और जो प्रोडक्ट बना उसको बताना है कि इनमें से ऑप्शंस में से कौन सा करेक्ट प्रोडक्ट है। नाउ गाइस, ये क्वेश्चन है ना थोड़ा सा ट्रिकी है, क्योंकि अगर आपको इस aqueous K2CO3 के बारे में थोड़ा नहीं आइडिया है तो आपको दिक्कत हो सकती है, लेकिन अगर थोड़ा सा आइडिया हो गया या इस टाइप के रिएजेंट्स का आइडिया हो गया तो ये क्वेश्चंस बहुत ईजी हो जाते हैं। इनफैक्ट आपको मैं ज़रा सा अगर हेडसअप दे दूं, aqueous K2CO3 में आप ये मान के चले जो एक्टिव स्पीसी है वो OH नेगेटिव है। नाउ अगर आप OH नेगेटिव स्पीसी देख लें तो इसका और दो कार्बोनिल ग्रुप देख लें तो आप क्या कह सकते हैं, और क्योंकि या तो एल्डोल हो सकती है, एल्डोल रिएक्शन कंडेंसेशन, या फिर कैनिजेरो हो सकती है, राइट। नाउ कैनिजेरो में अल्फा एच नहीं होने चाहिए, एल्डोल कंडेंसेशन में अल्फा एच हो सक, हो, होने चाहिए। नाउ इसमें अल्फा एच है, ये पे इधर भी है, इधर भी है, राइट, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होगी एल्डोल होगी। यानी अगर आपको ये पता है तो डायरेक्ट प्रोडक्ट अगर आपको लिखना आता है तो आप लिख सकते हैं, लेकिन जिनको नहीं पता, अब मैं आपको बताता हूँ ये कैसे हुआ। Basically guys, aqueous K2CO3 मतलब K2 potassium carbonate K2CO3 जब H2 में बनता है तो डिसोल्व हो जाता है, राइट, यानी K plus CO3 two negative में। K बैलेंस कर लें चाहे मर्जी है, हमें वो अभी फिलहाल जब आप क्वेश्चन करते हैं ज़रूरी नहीं होता ना। CO3 नेगेटिव अगर आप फर्दर H2O के साथ जब रिएक्शन करता है तो HCO3 नेगेटिव और एक OH नेगेटिव निकाल देता है, राइट, यानी HOH में से H निकाल लेगा, OH नेगेटिव बच जाता है। और ये आगे की बात है, ये HCO3 फर्दर हाइड्रोलाइज होने के बाद H2CO3 निकाल देता है, एक H और हो जाएगा यहाँ पे। सो, कुल मिला के आपकी जो एक्टिव स्पीसी है OH नेगेटिव कुछ इस तरह से आती है। ना अगर आपको राइट क्वेश्चन में अगर Na2CO3 आ गया है ना, तो इस टाइप से ही बन जाएगा, कुछ आपको सोचने की जरूरत नहीं है कि ये फिजिबल है नहीं है, कुल मिला के ये बात है। नाउ अब इसको हम डायरेक्ट सोल्व करने की कोशिश करते हैं। आई होप आपको क्वेश्चन तो अब समझ में आ ही गया होगा। नाउ OH नेगेटिव सबसे पहले क्या करेगा गाइज, आपको अगर एल्डोल रिएक्शन पता है तो एसिडिक H निकालता है, यानी जो अल्फा पोजीशंस पे होती है। तो C2H यहाँ पे है, ये निकाल देगा, इनकी भी निकाल सकता है, लेकिन ये ज़्यादा फ्रीली अवेलेबल है तो ये इसको निकाल लेगा, राइट। सो इसका मतलब जो ये CH2 नेगेटिव है तो ये कुछ इस टाइप से आपका प्रोडक्ट हो जाएगा। C H two negative double bond O and C H three. Now होगा क्या, ये C H two negative S N nucleophilic reaction आएगी, यहाँ पे अटैक करेगा, ये बॉन्ड खुल जाएगा। सो कुल मिला के ये कुछ इस टाइप से आपका दिख सकता है। देखिए मैं गाइज थोड़ा सा ऐसा बना रहा हूँ, ये डबल बॉन्ड ओ, सॉरी ये ऐसे बड़ा बनाता है, डबल बॉन्ड ओ ये और ये एक O negative, right guys. So ये आ गया C H three, right guys. So क्योंकि एच टू ओ है, हाइड्रोलिसिस होगा पानी में, तो ये ओ नेगेटिव ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट गाइस। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, ये कार्बन है यहाँ पे, कार्बन, राइट। सो ये जो प्रोडक्ट है गाइस, ये आपका फाइनल प्रोडक्ट है, आंसर। Now इसको मैं कंपेयर कैसे करूँ इन प्रोडक्ट से, राइट। सो मैं ज़रा सा यहाँ पे दोबारा लिख देता हूँ, ओके। Now compare करें, इसके दो मेथड हो सकते हैं, या तो आप इसका नोमेनक्लेचर कर लें, बाईसाइक्लिक कंपाउंड्स के नोमेनक्लेचर की मैंने वीडियो बनाई हुई है, वो आप देखें और इनके भी बनाएं तो कंपेयर करें, नोमेनक्लेचर में जो सेम आ जाएगा वो ऐसे कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें आपको नोमेनक्लेचर नहीं आता तब भी बता रहा हूँ। अब देखिए काउंट कीजिए, इस सी डबल ओ से और ओ एच के बीच में एक कार्बन का अंतर है, तो इसमें सी ओ डबल ओ में वन टू एंड टू का कार्बन है, यानी ये नहीं होगा। इसमें इस सी और एच टू में यानी एक कार्बन का अंतर है, राइट। अब इस सी डबल ओ और सी एच थ्री में एक बॉन्ड का अंतर है, यानी इस सी डबल ओ में और इस सी में एक बॉन्ड का अंतर है, यानी ये भी सही है। अब इस सी एच थ्री और इस ओ एच में वन टू एंड दो कार्बन का अंतर है, यानी इस सी एच थ्री एंड इस ओ एच में वन एंड टू का अंतर है, right. One two three four five six member की रिंग है, one two three four five six member की रिंग है। इसके बीच में वन टू थ्री का है, यानी वन टू एंड थ्री का है, इसका मतलब ये आंसर सही है। सिमिलरली अगर आप इसमें कंपेयर करें तो इसमें जो रिएक्शन है सी एस थ्री में ओ एच का अंतर है, C S three O H में एक बॉन्ड का अंतर है, इसमें वन टू थ्री का अंतर है, ये नहीं होगा। सिमिलरली ऐसे भी यही भी गलती हो जाएगा, आप देखें एक बार, right guys. So correct answer क्या हुआ आपका, Q. So I hope guys आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा, बहुत ईजी क्वेश्चन था। सिर्फ और सिर्फ आपको ये पता होना चाहिए कि के टू सी ओ थ्री का मतलब क्या है। So guys thank you for watching, like share and subscribe guys, bye.